आधेकले प्रेंग लियाँ, छिलका निकाल दियाँ, और प्रेंग का अंधर में एक अंडार हाल रहाँ, थोड़ाचे अध्रक, थोड़ाचे लस्टन, बारी कटवा, चारपांच ग्रिन चिली, हरी मिश्च चप को डालाँ, थोड़ाचे अध्रक शुन का पेष्ट, थोड़ से मैदा दू टेबल स्पून पॉल्फ दू टेबल स्पून मैदा स्वाधन चार नमक और थोड़ा से सुगर हाफ टी स्पून करीग और हाफ टी स्पून करीग स्वेसस एड़ किया हूँ और हाफ टी स्पून करीग विनेगार एड़ किया हूँ और यह सारे मसला मिलाकर में इसको बड़े से मिलाता रहा हूँ इसमें करने के बार इसमें गरंत देल में में फ्राइ करते रहा हूँ हल्का बुल्डन ब्राउन हो जेगा में निकाल दूंगा देकि अभी रागवा मेरा अभी फ्राइ हो गया अभी इसमें इसको छांग दे रहा हूँ मुल्ड इसमें हाँ अछियाव फ्राइपन में बठाहिकी ग्यास कब़, त्रुड़ायल देकि मैं एछप दोना हूँ व और अधरक अधरक चप में और घहिना चिली चप पर दोना हूँ और थुरा से ओईल काम था और थुरा से मैं ओईल लिया हूं यह हाल्प का टॉस करने बाद इसमें एक बड़े प्याच का हिसाब से एक प्याच और एक कैप्सिकम उनमें डाइस कटिंग के हुआ यह में एट कर रहा हूं और इसका अच्छा तरी से मैं अभी इसको टॉस कर दे रहा हूं और चानी स्पुड़ी में ज्यादा इसको नहीं पगाना है बास यह हो गया अब इसमें थुरा टमड़ केचब एट किया हूं टमड़ सॉस और थुड़ा ब्लाक प्रस पेपर गुलमर्शी का पाउडर एट कि एक टेबलस्पून करीब सोया सास एट किया हूं और थुड़ा से चिली पाउडर काश्मी केच चिली पाउडर एट किया हूं थुड़ा से नमक एट किया हूं और हल्का सुकर हाट हाट हाटी स्पून से थोगा कम तो सब्वार एड़कर के स्पूरिया से मिला दर हूँ और इसका थोड़ा चे मैं पानी एड़किया हूँ हाट को पर पानी एड़किया हूँ और इसमें में सुखा कॉन्फर ऐसे पोई-पोई पानी में घूल के डालते हैं मैं डायरेट कॉन्फर थोड़ा एड़किया हूँ दू टबल स्पून करिए यह मेरा सास पर गिया है और इसमें थोड़ा धनिया जब कॉरिंडल लेग्स बारी कटा हूँ था वह मैं थोड़ा राच गिया हूँ अभी मसला लाघमा मेला त्यार हो गिया है और मैं जो फाई पयाँ होता जो प्रोंग गोड्रेन सली डाउन जाना जो प्रांग इसको में एटकर दिया हूँ इसको बढ़िया सैग्जार डास कर द रहा हूँ किव मस्टमाफ मेस कमें टास्श चरह हूँ यह हो गया Suzanne त्रॉ धन्या बद एटकर दिया हूँ और प्र Карामप चेले मेरे तैयार है